मखाना खाने के 11 अद्भुत फायदों के बारे में इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। मखाना, जिसे fox nut भी कहा जाता है, एक खास तरह का बहुत ही फायदेमंद सुपर फूड है जो आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, बहुत ही फायदेमंद होता है। तो क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या आपके सेहत के ऊपर इसका असर होता है, इन सभी बातों को इसी वीडियो में जानेंगे। तो चलिए मेरे साथ जानते हैं डिटेल में। लेकिन सबसे पहला काम करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हेल्थ से रिलेटेड नए और अच्छे वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी में। मखाने का सबसे महत्वपूर्ण और पहला फ़ायदा क्या है? सो मखाना आपके शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक है। इसमें बहुत ज़बरदस्त इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो एक पावर हाउस की तरह काम करते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें आपके हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी कुछ इंग्रेडिएंट्स होते हैं। मखाना में प्रोटीन्स होते हैं, बहुत अच्छी मात्रा इसमें प्रोटीन की होती है जो मांसाहारी और शाकाहारी दोनों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। मखाना में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी भरपूर होती है जो आपको ऊर्जा प्रदान करती है। साथ ही फाइबर से भरपूर होता है मखाना, जो आपके पाचन क्रिया को भी अच्छा बनाता है। मखाना में विटामिन बी वन जिसे हम थायमिन कहते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व जिसे हम राइबोफ्लेविन कहते हैं, और विटामिन ई की मात्रा होती है जो शरीर के स्वास्थ्य के लिए अत्यावश्यक होती है। इसमें काफ़ी मिनरल्स भी होते हैं। मखाना में पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं जो आपके हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। मखाना में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जैसे फ्लेवोनॉइड्स। ये एंटीऑक्सीडेंट्स आपको फ्री रेडिकल्स से बचाने में मदद करता है और शरीर की रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाता है। मखाना खाने का दूसरा ज़बरदस्त फ़ायदा, वेट मैनेजमेंट। अगर आप वज़न कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो मखाना आपके लिए बहुत ही अच्छा विकल्प हो सकता है। ये कम कैलोरीज और फैट वाला होता है जो आपको आपके वज़न को घटाने में आपकी मदद करता है। तीसरा इसका इंपॉर्टेंट फ़ायदा है डायबिटीज़ मैनेजमेंट में। जी हाँ, मखाना का सेवन अगर आप रेगुलरली करते हैं तो आपके जो ब्लड शुगर लेवल है, जिसे हम रक्त शर्करा स्तर कहते हैं, उसे नियंत्रित करने में भी बहुत इंपॉर्टेंट इसका रोल होता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट की कम मात्रा होने के कारण ये डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी फायदेमंद हो सकता है। अब जानते हैं चौथा ज़बरदस्त फ़ायदा, और चौथा फ़ायदा है आपके डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए मखाना बहुत ही अच्छा है। मखाने में मौजूद फाइबर्स आपके पाचन शक्ति को मजबूत बनाने में मदद करते हैं और आपके पेट की समस्याओं से भी आपको मुक्त कराते हैं। अगर आपको डाइजेशन की समस्या है, कब्ज़ की समस्या है, तो ये बहुत ही अच्छा उपाय आपके लिए है। अब समझते हैं पांचवा ज़बरदस्त फ़ायदा, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है मखाना में। जी हाँ, ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ जो है आपके शरीर को फ्री रेडिकल से बचाती है, आपकी त्वचा को स्वस्थ बनाती है, आपकी इम्यूनिटी को भी अच्छा बनाती है, जिससे रोग प्रतिकारक शक्ति आपकी जब बढ़ जाती है तो आप कई बीमारियों से बच पाते हैं। सिक्स नंबर का बहुत ही महत्वपूर्ण बेनिफिट जो मखाने से आपको मिलता है वो है ये आपके दिल के हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जी हाँ, मखाने में कम वसा यानी कि कम फैट्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा इसमें कम होती है और इसी कारण से ये आपके दिल के स्वास्थ्य को भी सुधार सकता है और आपको हार्ट संबंधित यानी कि दिल संबंधित जो समस्याएं हैं उसकी आशंका से भी, उसकी आशंका को कम करने में भी मददगार साबित होता है। सात नंबर का इसका बेनिफिट है ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करना। जी हाँ, मखाने में जो पोटेशियम की अच्छी मात्रा होती है, इस कारणवश आपके रक्तचाप को यानी कि आपके ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में ये मदद करता है। आठ नंबर का भी फायदा बड़ा ज़बरदस्त है। आजकल हम देखते हैं काफ़ी लोगों में प्रोटीन की कमी होती है। So makhana is a rich source of protein. अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आपके लिए प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए बहुत ही अच्छा विकल्प हो सकता है। नाइन्थ नंबर का बेनिफिट भी बड़ा ज़बरदस्त है, ये आपके एनर्जी को बूस्ट करता है। मखाना अगर आप रेगुलरली खाते हैं तो आप अंदर से एनर्जेटिक महसूस करेंगे। जी हाँ, इसमें कार्बोहाइड्रेट की उच्च मात्रा होती है और इसी कारण से ऊर्जा प्रदान करने में, आपके शरीर में ऊर्जा का स्तर बढ़ाने में भी ये मदद करता है। और आपके दिन की शुरुआत अगर आपको बहुत ज़बरदस्त एनर्जी के साथ करनी है तो आप सुबह ब्रेकफास्ट की जगह पर भी मखाने का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आप दिन भर आपके शरीर में एनर्जी रहेगी, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। टेंथ नंबर का ज़बरदस्त बेनिफिट जो मखाना खाने से होता है वो ये है कि it improves your bone health. जी हाँ, मखाने में कैल्शियम और मैग्नीशियम की अच्छी मात्रा होती है और ये आपके हड्डियों को मजबूती देता है, मजबूत बनाता है और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्याओं से भी आपको बचाता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या बहुत ही कॉमनली देखी जाती है। ऐसे में अगर आप मखाने का सेवन रेगुलरली करते हैं तो ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्या से भी आपको ये बचाएगा। अब जानते हैं मखाना खाने का 11 नंबर का फ़ायदा। यह आपके किडनी के फंक्शन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। मखाने में पोटेशियम की मात्रा अच्छी होती है और इसी वजह से आपके गुर्दे के स्वास्थ्य के लिए यानी किडनी के स्वास्थ्य के लिए उसे स्वस्थ बनाए रखने के लिए बहुत ही मददगार साबित होता है। क्या इसके benefits के बारे में जानकर आपका भी मन ललचा रहा है इसे खाने के लिए? कब से मखाना आप खाना शुरू करने वाले हैं? कमेंट में मुझे ज़रूर लिखें ताकि मुझे भी समझ में आए कि कितने लोग इस वीडियो से इंस्पायर हुए हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों तक, अपने फैमिली मेम्बर्स तक भी इसे ज़रूर पहुंचाएं। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ध्यान रखिए। नमस्कार।